नमस्कार आप सभी को। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Bharatiya Sakshya Adhiniyam में section - 31, जो ये section - 31 है यहाँ पर ये रेलिवेंसी के बारे में बता रहा है। जो भी पब्लिक नेचर के फैक्ट होंगे जो कि कंटेन किए गए कहां पर, notification में या फिर किसी एक्ट में, तो वहां पर उनको रेलिवेंट मान लिया जाएगा जो भी स्टेटमेंट वहां पर लिखी गई है। तो चलिए जानते हैं इसकी बेरेक्ट लैंग्वेज यहाँ पर क्या बता रही है। When the court has to form an opinion as to the existence of any fact of a public nature. देखिए यहाँ पर ये बता रहा है जो कोर्ट फॉर्म कर रही है कोई भी opinion, कोई भी पब्लिक नेचर की opinion वहां पर क्या कर रही है, फॉर्म कर रही है जो एग्जिस्टेंस में है। एनी स्टेटमेंट ऑफ इट, कोई भी स्टेटमेंट हो वहां पर, made in a recital contained in any Central Act और State Act और इन अ Central Government और in a State Government notification appearing in the respective Official Gazette और in any printed paper और in electronic और in digital form purporting to be such gazette is a relevant fact. अब यहां पर सिंपली यही बता रहा है जो भी Central Act है या फिर जो State Act है उन एक्ट में स्टेटमेंट कोई लिखी गई है तो वहां पर उसको opinion के तौर पर वहां पर फॉर्म कर लेगी। वहां पर कौन करेगी, कोर्ट वहां पर फॉर्म करेगी अपनी opinion जो भी Central Act और State Act में लिखा होगा। और या फिर जो Central Government या फिर जो State Government की notification है वहां पर कोई स्टेटमेंट दी गई थी उस स्टेटमेंट को वहां पर रेलिवेंट मान लेगी। अगर Central Government और State Government ने कोई notification निकाली थी तो वहां पर उसमें जो notification में कोई भी स्टेटमेंट थी जो रेलिवेंट थी तो वहां पर उसको फॉर्म कर लेगी एज एन opinion, तो कोर्ट उसको रेलिवेंट मान लेगी वहां पर। या फिर कोई Official Gazette है तो Official Gazette में जो भी वहां पर स्टेटमेंट होएगी, जो भी पब्लिक नेचर के जो फैक्ट होएंगे वहां पर उसको रेलिवेंट मान लेगी। या फिर जो printed paper है उसमें कुछ स्टेटमेंट लिखी गई है जो पब्लिक नेचर की है उसको वहां पर मान लेगी। या फिर कोई electronic और digital form में वहां पर कोई स्टेटमेंट लिखी गई है जो सेंट्रल और State Government के अंदर या फिर सेंट्रल और स्टेट के जो एक्ट है उसके अंदर या फिर Official Gazette में वहां पर कोई भी है जो कि digital form में या फिर electronic form में वहां लिखी गई है कोई, कोई भी स्टेटमेंट, तो इन सभी को यहाँ पर relevant fact मान लिया जाएगा। कोर्ट यहाँ पर अपनी opinion फॉर्म करती है। जो भी यहाँ पर सेंट्रल और State Government ने अपनी ऑफिशियल notification निकाली थी, जो भी Official Gazette निकाला गया था, जो भी सेंट्रल और State Act है इनमें जो भी स्टेटमेंट लिखी गई है, इन सभी को यहाँ पर कोर्ट opinion की तरह यहाँ पर फॉर्म कर लेगी। एक किस्म से opinion लेती है यहाँ पर, तो इन सभी स्टेटमेंट को यहाँ पर मान लिया, मान लिया जाएगा। यहाँ पर ये एक relevant fact है। यहाँ पर इस सेक्शन में कुछ नहीं था, बस इसमें यही बताया गया है और कुछ नहीं है। जो रेलिवेंसी बताता है किसकी, पब्लिक नेचर की, जो कंटेन किए गए कहां पर, किसी notification में या फिर किसी एक्ट में, और कुछ नहीं था इसमें। अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम नेक्स्ट सेक्शन को जानेंगे। Okay bye.